इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Krishna Herbal और Ayurveda Karela Jamun Neem Juice मधुमेह रोगियों के लिए एक प्रभावी पेय है। ये रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करता है और कई स्वास्थ्य लाभ प्रदान करता है। इसमें करेला होता है जो विटामिन और खनिजों से समृद्ध होता है और प्रकृति में एंटीऑक्सीडेंट होता है। जामुन में विटामिन ए और सी होता है और ये पाचन के लिए भी उपयुक्त है। नीम को हमारे शरीर पर कई सकारात्मक प्रभाव डालने वाला माना जाता है क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। यह आपके रक्त को शुद्ध करने में मदद करता है, आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ाता है और अग्न्याशय और यकृत के कार्यों को उत्तेजित करता है। ये जूस किसी भी रसायन से मुक्त है और केवल प्राकृतिक सामग्रियों से बना है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, ये हर्बल मिश्रण मधुमेह का एक प्रभावी उपचार है। दो, करेला विटामिन, एंटीऑक्सीडेंट और खनिज जैसे पोषक तत्वों से भरा होता है। तीन, जामुन यानी कि सिजिजम क्यूमिनी में विटामिन ए और सी की मात्रा अधिक होती है और इसमें बुढ़ापा रोधी और पाचन संबंधी लाभ होते हैं। चार, अपनी एंटीऑक्सीडेंट विशेषताओं के कारण ये रक्त शुद्धि में सहायता करता है और पाचन में सुधार करता है, एक स्वस्थ प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ावा देता है। पाँच, यह अग्न्याशय और यकृत की उत्तेजना में सहायता करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।